Hello friends, welcome again. हम पढ़ रहे थे synthetic applications of acetoacetic ester. अब तक हम कीटोनिक एसिड तक पढ़ चुके हैं। आज हम AAE से कीटोन्स बनाएंगे। तो फिफ्थ पॉइंट है अपना Synthesis Of Ketone. तो हम ketone कैसे बनाएंगे सुनो। AAE का या AAE के एल्किल डेरिवेटिव का ketonic hydrolysis करने से हमें मिलता है ketone, और यदि हम एसिडिक हाइड्रोलाइसिस करें तो हमें मिलता है एसिड। कौन सा एसिड? Carboxylic acid. तो हमें बनाना क्या है? ketone. तो हम करेंगे ketonic hydrolysis. Ketonic hydrolysis और एसिडिक हाइड्रोलाइसिस कैसे करते हैं ये हम पहले पढ़ चुके हैं। अब देखो ये क्या है अपना C H three C double bond O C H two C double bond O O C two H five. क्या है ये? aceto-acetic ester AAE। इसको और क्या बोलते हैं? Ethyl acetoacetate. ये है अपना AAE। और AAE का एल्किल व्युत्पन्न क्या होगा? जब हम AAE का alkylation कराते हैं तो यहां से H हटके R जुड़ जाता है। यदि हम एक बार alkylation कराएंगे तो एक H हटके एक R जुड़ जाएगा, उसका नाम क्या होगा? Mono alkyl derivative of AAE। और यदि हम दो बार alkylation कराते हैं तो ये दोनों H हटके क्या जुड़ जाता है? R जुड़ आर ग्रुप जुड़ जाता है, तो उसका नाम होगा di alkyl derivative of AAE। जब मैंने आपको alkylation करना सिखाया था तब मैंने बताया था कि alkylation हम सिर्फ दो बार कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास जो एसिडिक हाइड्रोजन है वो कितनी है? दो है। अब देखो ये है अपना क्या है? AAE। इसका करना क्या है अपन को? ketonic hydrolysis. कैसे करते हैं बताया था, CO के पहले और CO के बाद वाला क्या करते हैं हम? बॉन्ड ब्रेक करते हैं। ketonic hydrolysis में एक वाटर मॉलिक्यूल चाहिए, जिसे हम कैसे लिखेंगे? H O H। अब इसको आप जोड़ो, देखो C H three C double bond O C H, और ये देखो ये जो कार्बन है इसकी वैलेंसी फ्री हुई है ये वाली, तो ये जो हाइड्रोजन है वो इस कार्बन पे जुड़ेगी, क्या बनेगा? C H three C H two और एक H, C H three plus C O two C O two plus C two H five O H C two H five O H. ये मेन प्रोडक्ट अपना क्या बना है? एसीटोन। तो जब हमने AAE का ketonic hydrolysis किया तो हमें क्या मिला? ketone. ketone में क्या मिला? एसीटोन। और ketonic hydrolysis किसकी प्रेजेंस में होता है? डाइल्यूट एसिड या बेस की प्रेजेंस में। जनरली हम क्या लेके चलते हैं? BaOH का होल ट्वाइस बताया था।
ये तो बात हुई अपनी AAE की। यदि हम AAE का एल्किल डेरिवेटिव लें, मतलब यहाँ H की जगह R ग्रुप जुड़ा हुआ हो और उसका यदि हम ketonic hydrolysis कराएं तो हमें C H three C double bond O C H group तो मिलेगा ही मिलेगा। मतलब यदि हम AAE लें या AAE का एल्किल डेरिवेटिव लें, ketonic hydrolysis के बाद हमें ये ग्रुप तो मिलेगा ही मिलेगा, हमारा ये ग्रुप तो बनेगा ही बनेगा। देखो कैसे, समझो, इधर समझो, ये क्या है अपना AAE, C H three C double bond O C H two C double bond O O E T. ये है अपना mono alkyl derivative of AAE। यहाँ पे एक एच हटके मैंने क्या जोड़ दिया, आर। आर कोई भी एल्किल ग्रुप हो सकता है, ठीक है। इसका हमें कराना है ketonic hydrolysis, ketonic hydrolysis, ठीक है। कैसे करते हैं, CO से बाद वाला और CO के पहले वाला बॉन्ड ब्रेक करते हैं, एच ओ एच। क्या बना, C H three C O C H R और एक एच ई वाला इस वाले कार्बन पे जुड़ जाएगा सी एच टू, मतलब C H three C O C H two R, C H three C O C H two R. ये है अपना मोनो एल्किल डेरिवेटिव। और यदि यहाँ दोनों एच हटके आर ग्रुप जोड़ दें तो ये हो गया अपना डाई एल्किल डेरिवेटिव। इसका यदि हम ketonic hydrolysis करें, CO के पहले CO के बाद एच ओ एच, तो क्या बनेगा, C H three C double bond O C H, C H three C double bond O C H और इस वाले कार्बन पे दोनों alkyl group plus C O two plus E T O H, ठीक है। और AAE के ketonic hydrolysis से क्या मिला था अपन को, acetone, C H three C double bond O C H three. तो क्या देखा अपन ने, चाहे हम AAE लें या AAE के एल्किल डेरिवेटिव लें, ketonic hydrolysis के बाद C H three C double bond O C H group तो अपना बना ही बना है। ये देखो C H three C double bond O C H यहाँ भी बना है डाई एल्किल डेरिवेटिव लेने पे, और AAE से भी C H three C double bond O C H. तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये ग्रुप तो अपना फिक्स हो गया। अब हमारे हाथ में क्या है, कार्बन की बची हुई दो वैलेंसी। तो इस कार्बन पर हम दो एल्किल ग्रुप भी जोड़ सकते हैं, दो एच भी जोड़ सकते हैं और एक एच और एक एल्किल ग्रुप भी जोड़ सकते हैं। डिपेंड करता है कि हमें कौन सा ketone बनाना है। अब एक लास्ट बात, मोनो और डाई एल्किल डेरिवेटिव हम बनाएंगे कैसे, बनाएंगे हम alkylation से। और alkylation कैसे करेंगे पहले मैं डिटेल में पढ़ा चुकी, सुनो। सबसे पहले हम बनाएंगे सोडियम सोल्ट और उस सोडियम सोल्ट की रिएक्शन कराएंगे हम आर एक्स से। अब जो भी ketone हमें बनाना है उसमें जिस आर ग्रुप की हमें रिक्वायरमेंट होगी उस आर ग्रुप को हम यहाँ पे आर बना कर लेंगे। आई बात समझ में? अभी हम और आगे एग्जाम्पल करेंगे डिटेल में, तब समझ आ जाएगा।
तो सबसे पहले हम बना रहे हैं एथिल मेथिल ketone. क्या होता है एथिल मेथिल ketone? देखो, सी डबल बॉन्ड ओ के एक side ethyl group, ethyl group क्या C H two C H three और एक side methyl group C H three. ये कोई आईयूपीएसी नेम नहीं है, ये जनरल नेम है। आईयूपीएसी नेम तो होगा ब्यूटेन टू ओन, ठीक है। मैं एथिल मेथिल ketone को ऐसे लिख सकती हूँ, देखो सी डबल बॉन्ड ओ तो है ही, ये हो गया मैथिल ग्रुप और ये हो गया सी एच और ये वाला एच इस पे जुड़ा हुआ है C H two C H three. तो ये और ये एक ही बात है। मैंने ऐसा क्यों लिखा समझो, हमें बनाना है ketone, इसका मतलब हमें करना होगा ketonic hydrolysis. और मैंने अभी बताया है कि ketonic hydrolysis करने पर ये group C H three C double bond O C H तो हमारा फिक्स होता है। हमारे हाथ में है कार्बन की बची हुई दो वैलेंसी, जिसमें एथिल मेथिल ketone में एक पे तो जुड़ा हुआ है हाइड्रोजन और एक पे जुड़ा हुआ है सी एच थ्री ग्रुप। तो अब aceto-acetic ester से एथिल मेथिल ketone बनाने के लिए हमें करना होगा एक बार alkylation. alkylation हम कैसे करते हैं ये हम पहले पढ़ चुके हैं। क्या करना होता है, पहले हमें बनाना होगा सोडियम लवण और फिर उसके बाद रिएक्शन कराते हैं हम आर एक्स से। हमें जोड़ना है सी एच थ्री ग्रुप, इसलिए आर की जगह हम लेंगे सी एच थ्री। डिटेल में हम alkylation करना पहले पढ़ चुके हैं। अब देखो हमने एक बार alkylation किया है, इसलिए यहां से एक एच हटके मैथिल ग्रुप यानी एल्किल ग्रुप जुड़ जाएगा। और हमें चाहिए भी क्या था, एक ही मैथिल ग्रुप चाहिए था। आगे देखो क्या करना है, हमें चाहिए क्या, ketone. इसका मतलब हमें करना होगा ketonic hydrolysis. Ketonic hydrolysis भी हम पहले पढ़ चुके हैं। क्या करते हैं देखो, इसका करेंगे हम ketonic hydrolysis. जो अगला वाला सीओ है उसके इधर वाला बॉन्ड और इधर वाला बॉन्ड हम ब्रेक करेंगे और इसमें जो हमें वाटर मॉलिक्यूल चाहिए वो चाहिए एक, और एच ओ एच। क्या करा रहे हैं हम, ketonic hydrolysis. तो किसकी प्रेजेंस में होता है ये, बी ए ओ एच के होल ट्वाइस में। अब हम जोड़ते हैं, देखो E T O H ethanol बनेगा, सी ओ टू बनेगा और C H three C double bond O C H two C H three. क्या बना, C H three C double bond O C H two C H three. क्या है ये, ब्यूटेन टू ऑन या एथिल मेथिल ketone, यही हमें बनाना था।
सेकंड है अपना मेथिल सेकेंडरी butyl ketone. क्या होता है कि C double bond O group के एक साइड तो है मेथिल ग्रुप और एक साइड होगा सेकेंडरी ब्यूटिल ग्रुप। इसका आईयूपीएसी नाम होगा थ्री मैथिल टू पेंटेनोन। देखो कैसे, सबसे लॉन्गेस्ट चेन है ये, वन टू थ्री फोर फाइव, पांच कार्बन की चेन, थ्री मैथिल टू पेंटेनोन। क्या बना रहे हैं हम? ketone. मतलब क्या करना होगा? ketonic hydrolysis. और अभी बताया मैंने कि ketonic hydrolysis में C H three C double bond O C H group तो अपना, ये वाला ग्रुप तो क्या है अपना, फिक्स है। मेरी बात समझो, आपके एग्जाम में कोई सा भी ketone आ जाए ए ए से बनाने के लिए, आप पहले C H three C double bond O C H group तो फिक्स कर लेना। उसके अलावा जो भी इस कार्बन पे ग्रुप जुड़ा हुआ हो, देखो जैसे यहाँ पे एथिल ग्रुप और मैथिल ग्रुप जुड़ा हुआ है, उनको हम alkylation करके जोड़ेंगे। alkylation भी हम पढ़ चुके हैं। तो अब थ्री मैथिल टू पेंटेनोन बनाने के लिए हमें दो बार alkylation करना होगा। एक बार alkylation में हम एथिल ग्रुप जोड़ेंगे और एक बार alkylation में हम मैथिल ग्रुप जोड़ेंगे। पहले हम जोड़ेंगे एल्किल ग्रुप। कैसे जोड़ेंगे? alkylation से। alkylation कैसे करते हैं? सबसे पहले हम बनाते हैं सोडियम सोल्ट। सोडियम सोल्ट की रिएक्शन कराते हैं एल्किल हैलाइड आर एक्स से। आर में हम क्या लेंगे? जो एल्किल ग्रुप हमें जोड़ना है, जो एल्किल ग्रुप हमें जोड़ना है उसे हम लेंगे आर में। तो यदि हमें एथिल ग्रुप जोड़ना है तो हम क्या लेंगे? C two H five, C two H five. तो आर एक्स में हम लेंगे सी टू एच फाइव आई। ये है अपना ए ए ई, aceto acetic ester. सबसे पहले हमने बनाए, बनाया इसका सोडियम सोल्ट और उसकी रिएक्शन कराई हमने सी टू एच फाइव आई से। तो C two H five I alkyl group इस वाले कार्बन पर एक एच हटके जुड़ जाएगा, इस वाले कार्बन पे ही जुड़ गया C H, C, C H two, C H three group. तो, तो ये क्या बना है अपना मोनो एल्किल डेरिवेटिव। अभी तो हमने जोड़ा है एथिल ग्रुप, अभी हमें जोड़ना है मैथिल ग्रुप। कैसे जोड़ेंगे? alkylation से। तो सबसे पहले हम, पहले हम बनाएंगे सोडियम सोल्ट, उसकी रिएक्शन कराएंगे हम आर एक्स से। आर में क्या लेंगे हम? इस बार मैथिल ग्रुप लेंगे, क्योंकि हमें क्या जोड़ना है? मैथिल ग्रुप। तो सोडियम सोल्ट के बनाने के बाद हम इसकी रिएक्शन कराएंगे सी एच थ्री आई से। तो ये सी एच थ्री कहाँ जुड़ेगा? इस वाले कार्बन पे, इस, ये है छटके क्या जुड़ जाएगा? सी एच थ्री जुड़ जाएगा। ये बन गया अपना डाई एल्किल डेरिवेटिव। अब लास्ट स्टेप में क्या करना होगा इसका? Ketonic hydrolysis. Ketonic hydrolysis, ketonic hydrolysis में क्या करते हैं, बता चुकी सीओ के से पहले, सीओ के बाद, जो नेक्स्ट वाला सीओ है इससे पहले और इसके बाद हम बॉन्ड ब्रेक करेंगे एच ओ एच।
बस अब हमें जोड़ना है। देखो C H three C double bond O C, ये वाली हाइड्रोजन इस वाले कार्बन पे, C H three C double bond O C H, C H three C double bond O C H, C H three group इस वाले कार्बन पे, सी एच थ्री ग्रुप इस वाले कार्बन पे और C H two C H three group भी इस वाले कार्बन पे, C H two C H three group इस वाले कार्बन पे। तो क्या बन गया ये अपना थ्री मैथिल टू पेंटेनोन। और साइड प्रोडक्ट क्या बने अपने, C O two plus C O two plus C two H five O H, C two H five O H. So friends, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम डाई कीटोन्स के बारे में बातें करेंगे। Thank you.